Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। राइस बहुत लोगों का फेवरेट होता है खाने में। जब भी कोई स्पेशल ओकेजन हो या कोई भी गेस्ट ने आना होता है, राइस ज़रूर प्रिपेयर होता है। गेस्ट आए ना आए, वीक में एक बार तो राइस चाहिए ही। मेरे खुद के फेवरेट राइस होते हैं। बट मेरा एक सवाल है आप लोगों से, जब भी आप राइस प्रिपेयर करते हो आप Rice Water का क्या करते हो? मैं अगर आपको कहूं कि जो Rice Water है वो आपकी मेजर स्किन और हेयर प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, फिर भी आप उसको डिस्पोज ऑफ कर देते हो, तो आपको कैसा लगेगा? आपकी कोई भी स्किन की प्रॉब्लम है, कोई भी हेयर की प्रॉब्लम है, Rice Water दम रखता है उसको रिपेयर करने का। Rice Water को ना सेंचुरीज से यूज किया जाता है एक हेल्दी स्किन और लॉन्ग हेयर्स के लिए। जापान में जो फीमेल फार्मर्स होती थी ना, वो Rice Water को यूज करती थी नहाने के लिए और उससे उनको इतने बेनिफिट्स मिलते थे, उनकी स्किन बहुत अच्छी रहती थी, ग्लोइंग रहती थी। आपने देखा हो जापानीज लेडीज की स्किन वैसे ही बहुत ग्लोइंग रहती है, तो जब Rice Water ऐड हो जाता है तो और ग्लो ऐड हो जाता है। इसके अलावा उनके हेयर्स वगैरह भी बहुत बढ़िया रहते थे। अगर Rice Water आप यूज करते हो तो उसके अंदर बहुत से vitamins, minerals और अमीनो acids होते हैं जो आपके हेयर्स और स्किन के लिए मैजिक की तरह काम करते हैं। इससे पहले हम आपको ये बताएं कि आप Rice Water को कैसे यूज कर सकते हो अपनी स्किन और हेयर प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, पहले आपको ये बता दें कि आप Rice Water प्रिपेयर कैसे कर सकते हो। सबसे पहले चाहिए आपको हाफ कप राइस और वन कप ऑफ वाटर, उनको एक जार में ट्रांसफर कर दो। मिनिमम एक घंटे के लिए आपने इसको लीव ऑन करना है। जब तक आपका पानी मिल्की ना हो जाए ना, तब तक आपने राइस को उसी के अंदर रखना है। देन आप छान सकते हो राइस को, पानी आपका अलग हो जाएगा। ये वाला जो वाटर है ना, आप आराम से तीन से पांच दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हो। वैसे जितना फ्रेश होगा उतना ज्यादा रिजल्ट देगा। हम सिर्फ Rice Water लगाने का तरीका नहीं बताएंगे, हम आपको विद अ ट्विस्ट बताएंगे कैसे आप कुछ चीजें ऐड कर कर उसी Rice Water के अंदर अपनी मेजर स्किन और हेयर प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। Benefit number one, soothe skin inflammation and relieves problem like acne. Acne एक बहुत मेजर कंसर्न है, ब्रेकआउट्स, रेडनेस होना, सेंसिटिव स्किन होना, ये बहुत लोगों को अफेक्ट करता है और बहुत परेशान करता है। आपकी लुक प्रॉपर्ली खराब करने का काम करता है। अगर आप Rice Water को यूज करो ना, Rice Water जो होता है वो नेचुरल एस्ट्रिंजेंट और नेचुरल टोनर होता है, वो आपकी रेडनेस, ब्रेकआउट वगैरह बिल्कुल हटा देता है और साथ साथ पोर टाइटनिंग, पोर के उसके मतलब आपके जो ओपन पोर्स होते हैं उनको टाइटन अप करने का काम करता है। अब मैं आपको बता दूं कैसे आप एक ट्विस्ट के साथ इसको यूज कर सकते हैं for pore tightening and acne relieval. सबसे पहले आपको चाहिए होगा दो चम्मच ऑफ कॉर्नफ्लोर, उसमें आपने डालना है four to six spoon of rice water. इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो, एक बढ़िया वाला पेस्ट आपका रेडी हो जाएगा। फिर आपने डालना है इसमें एक मैजिक इंग्रेडिएंट जो है दो drops of tea tree oil. इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो, आपका एक पेस्ट रेडी हो जाएगा। इसको आप पूरे फेस पे लगा सकते हो। मिनिमम पंद्रह से बीस मिनट के लिए आपने इसको लीव ऑन करके रखना है। फिर जब आप इसको वॉश करोगे, मसाज करके वॉश ऑफ करना है। आपको इंस्टेंटली ही ग्लो महसूस होगा फेस पे, और कोई भी स्पॉट है फेस पे, कोई भी डार्क स्पॉट है, ये उसको हटाने का काम करेगा और आपके प्रॉपरली पोर टाइटन अप करने का काम करेगा। Benefit number two, softer and radiant skin. अगर आप Rice Water को यूज करो ना रेगुलरली, सिर्फ रॉ Rice Water को अपने फेस पे पूरे लगाओ, सात दिन के लिए आपको एक सॉफ्टर रेडिएंट स्किन मिलेगी। Rice Water एक कमाल का क्लेंजर का काम करता है, आपका फेस प्रॉपर्ली क्लेंस कर देता है।
अगर आप उसको अपने यूज करो ना, ये टी जोन जो होता है ना आपका, यहाँ पे ऑयल प्रोडक्शन कम हो जाएगी और आपका फेस कम ऑयली दिखेगा। अब आपको बताते हैं मैजिकल रेसिपी जिससे आप बढ़िया वाला ग्लो अचीव कर सकते हो और सॉफ्टर और रेडिएंट स्किन भी आपको मिलने वाली है। सबसे पहले आपको चाहिए होगा वन स्पून ऑफ ओट्स, उसमें आप डालो वन स्पून ऑफ ग्लिसरीन। इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो, आपका एक पेस्ट रेडी हो जाएगा। फिर आप इसको डाइल्यूट करो मैजिकल इंग्रेडिएंट Rice Water के साथ। आपने चार से छह चम्मच ऑफ Rice Water डालना है, इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो। इस पेस्ट को आप पूरे फेस पे लगा सकते हो। मिनिमम आठ मिनट से लेकर दस मिनट तक के लिए लीव ऑन करना है। जैसे आपके हल्का फुल्का सूखने लगे, इसको आप मसाज करके वॉश ऑफ कर सकते हो। ये वाला मास्क आप आराम से हफ्ते से दो बार या तीन बार फॉलो कर सकते हो। आपको प्रॉपरली ग्लोइंग स्किन देगा, रेडिएंट स्किन देगा और आपको इंस्टेंटली फील होगा मेरी स्किन मॉइस्चराइज तो हो गई है, बट जो एक्सेस ऑयल है ना वो प्रॉपरली रिमूव भी हो गया है। Benefit number three, treat sun damage and works on anti ageing. जब हम सन में बाहर रहते हैं ना, सन एक्सपोजर हमारे को बहुत से नुकसान देता है, हमारे फेस पे टैन कर देता है, सन स्पॉट्स कर देता है। जो Rice Water होता है ना, वो इन स्पॉट्स को हटाने का काम करता है, पिगमेंटेशन हटाने का काम करता है। अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स है उनको भी प्रॉपरली हटा देता है। जो Rice Water होता है ना, वो रिच इन विटामिन ए और विटामिन सी होता है, जो आपको एंटी एजिंग बेनिफिट्स भी देता है और एक बढ़िया वाला ग्लो भी देता है। अब आपको बता दें द मैजिकल रेसिपी जो इस पर बढ़िया ढंग से काम करने वाली है। सबसे पहले आपको चाहिए होगा एक चम्मच बेसन, उसको आपने डाइल्यूट करना है Rice Water के साथ, लगभग आप चार चम्मच डाल सकते हो। मिक्स करके आपका एक बढ़िया वाला पेस्ट रेडी हो जाएगा। उसमें आपने डालना है वन स्पून ऑफ हनी, जो एक हाइड्रेशन का बॉम्ब है। आपको इतना बढ़िया हाइड्रेशन देता है कि आपकी स्किन में कभी ड्राइनेस हो ही नहीं सकती। इस पेस्ट को आप पूरे फेस पे लगा सकते हो। मिनिमम 10 से 15 मिनट के लिए लीव ऑन करना है, ये सूख जाएगा, देन आप मसाज करके वॉश ऑफ कर सकते हो। इस मास्क को आप आराम से हफ्ते में दो बार लगा सकते हो। अगर आपके फेस पे डार्क स्पॉट्स है ना या पिगमेंटेशन है, ये वाला जो मास्क है आपके लिए मैजिक की तरह काम करेगा, सन स्पॉट्स भी हटा देगा और डार्क स्पॉट को भी हटा देगा visibly but with regular use. Benefit number four, helps you grow the longest hair ever. आप बढ़िया से बढ़िया शैम्पू ले आओ मार्केट में जिस पे लिखा हो वो लंबे बाल करेगा, उससे जल्दी Rice Water काम करने वाला है। जो Rice Water है ना वो इतना बढ़िया रहता है आपके बालों के लिए, वो शाइन भी ऐड करता है। बेसिकली एक सिरम का तो काम करेगा ही, क्लिनजिंग भी बढ़िया करेगा और लेंथ भी बढ़ाएगा। सीधा आपको बता दें कैसे आप ये बढ़िया बाल अचीव कर सकते हो Rice Water से। आपने नॉर्मली अपना शैम्पू करना है, जो भी शैम्पू आपका फेवरेट हो आप उसको यूज कर सकते हो। अब एंड में जब आप उसको वॉश करने लगोगे ना, जो लास्ट मग होगा आपका वो होना चाहिए Rice Water का। आपने एक मग लेना है Rice Water और उसमें डालना है आपने चार ड्रॉप्स ऑफ रोजमेरी ऑयल। इनको प्रॉपरली आप मिक्स कर लो एंड देन आप अपने बालों पर डाल सकते हो। आपने एक खास चीज का ध्यान रखना है, जो वो पानी है ना, आपने उसको थोड़ा सा मसाज करना है अपने बालों में और पांच से छह मिनट के लिए रहने देना है। फिर आप नॉर्मल वाटर ऊपर से डाल के उसको वॉश ऑफ कर सकते हो। ये आपके बालों में लेंथ भी बढ़ाएगा और हेयर फॉल को बिल्कुल रोक देगा। इनफैक्ट आपकी इतनी बढ़िया क्लेंजिंग होगी कि आप खुद हैरान हो जाओगे। जो शैम्पू नहीं कर सकता ना वो ये Rice Water करेगा, शाइन भी ऐड करेगा, बालों की लेंथ भी बढ़ाएगा और कोई इंफेक्शन भी नहीं होने देगा। यहां तक डैंड्रफ को भी प्रॉपरली रिमूव करने का काम करेगा। Benefit number five, natural skin toner. जो Rice Water होता है ना वो एक नेचुरल टोनर और एस्ट्रिंजेंट होता है, जो मैंने आपको स्टार्ट में भी बताया था। अब मैं आपको बताऊंगा कैसे वो टोनर आप प्रिपेयर कर सकते हो, जो आपके पोर्स को भी टाइटन अप रखेगा, आपकी स्किन का पीएच लेवल भी बैलेंस हेल्दी रखेगा और साथ साथ ऑयल भी कम आने देगा। आपने करना क्या, आपने एक एम्प्टी स्प्रे बॉटल लेनी है, उसमें हाफ आपने भरना है Rice Water, हाफ भरना है रोज वाटर। उनको बढ़िया ढंग से शेक कर लो, आराम से आप रेफ्रिजरेट कर सकते हो, ठंडे से वैसे ही आपको बेटर फीलिंग आएगी, ज्यादा रिफ्रेशिंग होगा। उसको आप आराम से स्प्रे करो, दिन में जितनी मर्जी बार आप करना चाहो।
जब भी फेस वॉश करो उसके बाद आप मेक श्योर करो ये स्प्रे आपने फेस पे करना ही है, बिकॉज जब हम क्लेंजिंग करते हैं ना हमारे पोर्स क्लेंस तो हो जाते हैं, पोर्स ओपन भी हो जाते हैं। ये वाला जो टोनर आपके पोर टाइटनिंग में हेल्प करेगा और आपको एक बढ़िया वाला ग्लो ऐड करेगा। आपने बस थोड़ा सा दूर रखना है, इसको स्प्रे करना है और जो एक्स्ट्रा वाला उसको डैप डैप कर लेना जब तक वो मसाज ना हो जाए। और इसके बाद आपने पानी से मुंह नहीं धोना, कि जितना आपकी स्किन में जाएगा ना उतना आपको फायदा देगा और आपके पोर्स को टाइटन अप साथ में रखेगा। Benefit number six, get glass clear skin with rice water. आपने देखा होगा राइस स्किन को हमेशा रिलेट किया जाता है ग्लास क्लियर स्किन के लिए। हम आपको बताएंगे वो मैजिकल मास्क आप कैसे रेडी कर सकते हो और एक glass clear skin easily achieve कर सकते हो। वैसे मैं आपको एक चीज एडवांस में बता दूं, जो ग्लास क्लियर स्किन होता है ना उसका मतलब होता है हाइड्रेशन प्लस ग्लो। अगर ये दोनों मिल जाएं तो आपकी ग्लास क्लियर स्किन है। हम ये दोनों आपको इस मास्क रेडी कर कर दिखाएंगे। सबसे पहले आपको चाहिए होगा one spoon of rice flour, उसमें आपने डालना है चार स्पून ऑफ Rice Water, इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो, आपका एक पेस्ट रेडी हो जाएगा। उसमें आपने डालना है one spoon of aloe vera gel and two spoon of vitamin E. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है बिकॉज इसमें हाइड्रेशन बहुत ज्यादा है। इनको प्रॉपरली मिक्स कर लो, आपका एक बढ़िया वाला पेस्ट रेडी हो चुका है। इस पेस्ट को आप पूरे फेस पे लगा सकते हो। मिनिमम दस से पंद्रह मिनट इसको लीव ऑन करना है और जैसे सूखने लगे आप इसको मसाज करके वॉश ऑफ कर सकते हो। ये वाला मास्क आप आराम से हफ्ते में दो बार फॉलो कर सकते हो। अगर आप वन मंथ के यूज कर लो ना, that is eight times in a month, आपका फेस इतना क्लियर इतना ग्लोइंग हो जाएगा कि आप खुद हैरान हो जाओगे। आपको एक प्रॉपरली ग्लास स्किन मिलेगी, प्रॉपरली हाइड्रेटेड स्किन मिलेगी और स्किन वाइटनिंग उसमें तो एक कमाल का रिजल्ट आपको देने ही वाला है। तो ये था एक पावरफुल इंग्रेडिएंट Rice Water, जिसको लोग कहते हैं यूज करना ही चाहिए। हमने आपको बताया कैसे आप उस मैजिकल इंग्रेडिएंट का मोस्ट ले सकते हो और अपनी स्किन के अकॉर्डिंग उसको अडेप्ट कर सकते हो। अगर हम अपनी स्किन के अकॉर्डिंग करें ना तो हमें बेस्ट रिजल्ट्स मिलता है। आपकी जरूरत क्या आप वो डिसाइड करो और फिर Rice Water को उसके अकॉर्डिंग यूज करो। बालों में यूज करना है तो भी बढ़िया तरीका हमने आपको बता दिया। वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। आपका कौन सा वाला फेवरेट था रेमेडी इनमें हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें बहुत खुशी होगी आपका फीडबैक जान के। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva. Good bye.